हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे RAS vs ALY full stats plus info, यानी कि Rawal Sporting versus Ali Youngster के बीच जो मैच नंबर 95 एंड 96 खेला जाना है। ये मैच तीन, तीन दिसंबर को जो है शाम पाँच बजे से स्टार्ट हो जाएगी। ये ECS T10 BARCELONA की सीरीज चल रही है। वेन्यू जो रहेगा सेम रहेगा। यहाँ पे पिच रिपोर्ट की बात कर ले तो आपको बैटिंग फ्रेंडली विकेट दिख जाएगी। फोकस जो करने हैं आपको प्लेयर स्टेट्स पे करने हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे 100 से 120 प्लस दिख जाते हैं। वहीं अगर आप बात कर लें, अगर रावल स्पोर्टिंग पहले बल्लेबाजी करती है तो ये 150 प्लस भी रन स्कोर कर सकते हैं। वहीं अली यंगस्टर करती है तो ये 100 से भी नीचे के स्कोर कर सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा क्योंकि सामने की टीम रावल स्पोर्टिंग बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, वहीं अली यंगस्टर की टीम बहुत ही वीक है। बट आपको मैं बता दूं, अली, अली यंगस्टर के टीम में दो ऐसे प्लेयर्स अभी शामिल हुए हैं जो कि आपके लिए अच्छा कर सकते हैं और वो दोनों बड़े प्लेयर हैं। तो आप फुल वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, फुल स्टेज दे दिया हूँ, उनके भी मैंने मेंशन कर दिया है। और आज के दिन का जो पहला मैच है उनमें भी तीन प्लेयर्स न्यू आए हैं, तो आप अगर वो वाली वीडियो नहीं देखे तो आप सबसे पहले वो वाली वीडियो देख लेंगे। जो ज़रूरी रहेगी वो रहेगी अपडेट। अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा। आपको लिंक से ही आना, विदाउट लिंक के आते हैं, हो सकता है कि आप गलत चैनल में चले जाएंगे। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रावल स्पोर्टिंग की। तो छः मैचेस खेले हैं, छः में से छः मैचेस जीत के आ रहे हैं। इनके छः मैचेस में आप देखेंगे ओपन चैट पटेल और ईशान पटेल किए हैं, जो कि दोनों ठीक ठाक है। चैट पटेल थोड़ा सा आप देखेंगे तो दो, दो से तीन यही ऐसे मैच है जिनमें कि इनको डबल डिजिट में ये स्कोर किए है। बाकी मैचेस में सिंगल डिजिट ही किए हैं, यानी कि तीन मैचेस में सिंगल में है, तीन मैचेस डबल डिजिट में इनका स्कोर है। वैसे ठीक ठाक प्लेयर है, ओपन आ रहे हैं, किसी मैच में चलेंगे तो आपको अच्छे खासा स्कोर दे देंगे। और वैसे भी आज सामने की टीम जो है वीक है, तो थोड़े से आपको ये कहना चाहिए कि चैट सुरेश भाई आज अच्छा कर पाए। बाकी ईशान पटेल आपके टीम के सीबीसी होने चाहिए इस मैच में, क्योंकि ये टीम के कैप्टन भी I think ही हैं और ओपन आ रहे हैं, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट तो रहने ही चाहिए। दत्ताकरण वन डाउन आप जो है ये बल्लेबाजी करते हैं, उसे लास्ट मैच में नंबर पाँच पे आए थे। मनीष मनमानी का अब बात कर लेते हैं तो ये नंबर चार पे आ रहे हैं और एक एक ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं। बाकी यहाँ से जो है आपके लिए मनीष मनमानी भी सीबीसी के एक अच्छे ऑप्शन है। बट अगर पहले बल्लेबाजी आती है तभी, नहीं तो गेंदबाजी आती है तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि हो सकता है कि ये मैच में पहले आप ये सोच के चले कि पहले गेंदबाजी आ जाए रावल स्पोर्टिंग की, तो इसमें क्या होगा कि आप पांच बॉलर इनके मेन जो हैं उनको ले लेंगे और दो ओपनर ले लेंगे, ईशान पटेल और चैत पटेल। और जैसे कि आप पांच बॉलर जैसे लेंगे तो उसमें तो आपको ईशान पटेल भी मिल जाएगा, तो इस केस में आप एक विकेट कीपर भी ले सकते हैं। बाकी यहाँ से देख लीजिए क्षितिज पटेल जो कि इनके विकेट कीपर बल्लेबाज है, लास्ट सीजन तक ये जो है 2021 में जो है ओपन करते हैं, बट अभी इनके पास ओपनर हैं इसलिए ये मिडिल ऑर्डर में जो है बल्लेबाजी कर रहे हैं। वैसे विकेट कीपर बहुत अच्छे हैं। बाकी उन्नत कुमार पटेल लास्ट मैच में वन डाउन आए थे, बारह किए थे। नुमान अली जो कि ये पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, लास्ट मैच में नहीं खेले थे, पूरे ओवर इनको नहीं मिलते हैं। अगर खेलते हैं तो बिल्कुल इस मैच में आप ट्राई कर लेंगे, क्योंकि सामने की टीम वीक है, एक दो विकेट चटका सकते हैं। मोहम्मद रिजवान खेलते हैं तो आपको एक आधी ओवर डेथ में देंगे। और सबसे अच्छी बात है कि ये दो ओवर पूरे सारे मैचेस में किए हैं।
और दोनों मैचेस में ये जो है लास्ट के दो मैचेस में नहीं खेले। गोपी विराज खेलते हैं तो ट्राई कर लेना इस मैच में, क्योंकि सामने की टीम वीक है। गौरव मायावंशी अगर खेलते हैं तो आप इनको वैसे तो खेल ही रहे हैं, और खेलते फिर भी अगर दिखते हैं फिर तो आपको इनको सीबीसी कर लेना अगर पहले गेंदबाजी आती है तो। रणवीर सिंह भी आपके लिए अच्छे पिक रहेंगे, यंग टैलेंटेड प्लेयर प्लेयर है और दो दो ओवर की गेंदबाजी सारे मैचेस में लगभग की है, एक दो मैचेस को छोड़ दे तो, बट खिलाड़ी शानदार है, आप सीबीसी ट्राई कर सकते हैं, यानी कि रावल स्पोर्टिंग के जितने भी प्लेयर्स हैं आप उनको सीबीसी ट्राई कर लेंगे। अमित दास एक ही मैच खेले थे, उसके बाद इनको मौका नहीं मिला, अगर खेलते हैं तो इस मैच में ट्राई कर लेंगे। जैनबुद्दीन जो कि बैटिंग सेक्शन में उपलब्ध है, एक आधी ओवर बॉलिंग भी कर रहे थे, वीक टीम के सामने इन लोगों को जो है बॉलिंग करवाई जा सकती है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। सेम ओम महायावंशी की बात कर ले तो ये भी लास्ट के मैच ही खेले थे, बाकी मैचेस नहीं खेले हैं, तो ज़्यादा मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, बट ये भी थोड़ी बहुत गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों कर लेते हैं। वैसे गेंदबाजी कम ही करते हैं, बल्लेबाजी ज़्यादा करते हैं। बाकी आप यहाँ से रावल स्पोर्टिंग के फुल स्टेट देख सकते हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहे सारे प्लेयर्स के स्टेट्स यहाँ पे अवेलेबल है। अगर इनमें से बहुत ऐसे प्लेयर है कि अभी तक नहीं खेले हैं, आप उनके जो है स्टेट देख सकते हैं और स्टेट वाइज अगर खेलते दिखे तो आप उनके स्टेट वाइज अपने टीम में शामिल कर लेंगे। वैसे इनकी ज़्यादा बड़ी स्क्वाड नहीं है, आप देखेंगे मोमिन अली नाकी है, ऐसे प्लेयर हैं जो अभी तक नहीं खेले हैं, बाकी सारे प्लेयर्स खेल चुके हैं। अब देखिए बात कर लेते हैं अली यंगस्टर की। तो अली यंगस्टर की टीम देखिएगा तो आप तीन मैचेस वैसे जीते हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन किए हैं। बाकी आप देखेंगे तो एक मैच तो बारिश के कारण not result रहा था, बाकी दो मैचेस जो है हार के आ रहे हैं। तो आप देखेंगे तो छः मैचेस में कुल तीन मैचेस जीते हैं और दो मैचेस हारे हैं, एक not result रहा है कुल मिलाकर। बाकी इनके तरफ से मुबस्सर अली जो है ओपन आ रहे हैं, आप देखेंगे विकेट कीपर बल्लेबाज है, ओपन आ रहे हैं, लास्ट के दो मैचेस में ओपन ही किए हैं, एक एक मैच में ये नंबर पाँच पे आया था, तो ठीक ठाक प्लेयर है, आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं। उस्मान मुश्ताक की बात कर ले तो कुछ मैचेस में ओपन आए हैं, कुछ मैचेस में आप देखेंगे नंबर चार पे भी आए हैं, थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं तो आप इनको भी टीम में लेकर चलेंगे। तंजी उर रहमान जो कि ठीक ठाक प्लेयर है, आपको थोड़ी बहुत गेंदबाजी दे देते हैं और जब भी गेंदबाजी करते हैं डेथ में गेंदबाजी करते हैं, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बाकी शाहिद नवाज खेलते हुए तो ज़्यादा आपको ध्यान नहीं देना। शाहिद नज़ीर जो कि मैं पहले भी बताया था वीडियो में कि खिलाड़ी जो है इनका नाम एक सेंचुरी भी है टी टेन के अंदर और हाफ सेंचुरी भी I think कि दो या तीन है, तो ये खिलाड़ी भी ठीक ठाक है। आपको लास्ट मैच में देखे होंगे कि ओपन आ गए थे और साठ रन किए थे और इनसे पहले जो ओपन नहीं करवाया जा रहा था, बट अभी ओपन किया है लास्ट मैच में। कभी कभी विकेट कीपिंग भी कर लेते हैं और कभी कभी पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेते हैं, बट अभी तक ना ही विकेट कीपिंग की है ना ही बॉलिंग की है, बट खिलाड़ी शानदार है, बिल्कुल जीएल में आप ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद रियाज की बात कर ले तो आपको जो है दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं और मिडिल ओवर में गेंदबाजी दे रहे हैं। हारून सालिक जो ऐसे प्लेयर है जो आपको कभी भी कुछ भी करके दे सकता है, यानी कि कभी गेंदबाजी करेंगे तो दो तीन विकेट लेके चले जाते हैं, कभी गेंदबाजी करेंगे तो आपको इकोनॉमी रेट जो है वो भी आपके जो है माइनस करके जा सकते हैं। वैसे आप पहले गेंदबाजी आती है तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, बाद में आती है तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। बाबा बसारा खेलते भी है तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करने वाला। नवाज शरीफ खेलते हैं तो बिल्कुल टीम में ट्राई कर लेंगे, क्योंकि इनका एडवांटेज है दो ओवर की तो गेंदबाजी कर रहे हैं और आपको थोड़ी सी जो है बल्लेबाजी भी लोअर ऑर्डर में दे रहे हैं। इसरार अहमद खेलते भी तो आप देखेंगे इनकी इकोनॉमी ज़्यादातर हाई रहती है, यानी कि ज़्यादातर माइनस करते हैं। पहले गेंदबाजी आती है तभी ट्राई करेंगे, नहीं तो इग्नोर करके जा सकते हैं। अरसलान मोहम्मद खेलते हैं तो आप इग्नोर कर करके जा सकते हैं। करामत सुबहानी।
करामत सुवारी ऐसे प्लेयर है जो आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी जीएल की, जब भी लेते हैं दो तीन विकेट लेके जाते हैं और आपको मिडिल ऑर्डर में अच्छे खासे बल्लेबाजी भी दे देंगे। वैसे बल्लेबाजी से तो अभी कुछ खास नहीं किया है, बट खिलाड़ी ठीक ठाक है। अली राजा खेलते हुए तो ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, फारूक अहमद खेलते हैं ज़्यादा ध्यान नहीं देना, शोएब शोएब खान भी खेलते हैं तो ज़्यादा ध्यान नहीं देना। अब अली यंगस्टर में दो ऐसे प्लेयर हैं जो अभी शामिल हुए हैं, जो दोनों ही प्लेयर अच्छे हैं, बिल्कुल इस मैच में आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। आपको बैटिंग सेक्शन में मिल जाएंगे जाफर इकबाल, जो कि बहुत अच्छे प्लेयर है। आप देखेंगे उनतीस मैच का टी टेन का जो है इनका एक्सपीरियंस है, तीन सौ सत्तर रन बनाए हैं और हाई स्कोर सेवेंटी वन का है। आपको नंबर तीन से नंबर छः तक बल्लेबाजी करते हुए दिख जाने चाहिए। बाकी स्ट्राइक रेट एक सौ छियासठ का रहता है और जो है इन्होंने दो हाफ सेंचुरी भी कर रखे हैं। तजेंद्र सिंह तजवीर जो कि right hand batsman, right arm medium है, दो हज़ार बाईस में जो है क्लब टी ट्वेंटी मैचेस अभी रिसेंट टाइम में खेल के आ रहे हैं। सारे मैचेस में वन डाउन किए थे, यानी कि तीन ही मैच खेले हैं, रन पचास बनाए, हाईएस्ट को फोर्टी एट का है और छः ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट भी लिए थे, इकोनॉमी ठीक ठाक है। वहीं अभी तीस ओवर के मैचेस भी खेले थे जिनमें सात मैचेस में इन्होंने दो सौ अस्सी रन बनाए थे, हाईएस्ट स्कोर एट्टी फोर का रहा था और स्ट्राइक रेट एक सौ ग्यारह का रहा था, जहाँ पे तीन हाफ सेंचुरी है और सात इनिंग्स में पच्चीस पॉइंट पाँच ओवर की गेंदबाजी करके दस विकेट लिए हैं। और ये दोनों प्लेयर्स के I think कि मेरे हिसाब से खेलने चाहिए और दोनों प्लेयर जो है ट्राई करने के लायक है। तो आप बिल्कुल जीएल में बिल्कुल जीएल एस एल दोनों में ट्राई कर सकते हैं, खिलाड़ी दोनों ही शानदार है। अब यहाँ पे उन सारे प्लेयर्स के आप फुल स्टेट देख सकते हैं जिन्होंने अभी तक मैचेस खेले हैं। कुछ वैसे प्लेयर हैं जो अभी तक स्क्वाड में तो शामिल है बट अभी तक एक भी मैच नहीं खेले, आप उनके भी स्टेट देख सकते हैं। सारे प्लेयर्स के यहाँ पे स्टेट जो है मेंशन किए हुए, जैसे जाहिद अकबर I think कि अभी तक एक भी मैच नहीं खेले हैं। अगर खेलते हैं तो आप उनके स्टेट वाइज अपने टीम में शामिल कर लेंगे और अगर अच्छी नहीं है तो आप डायरेक्टली इग्नोर भी कर सकते हैं। यहाँ से साकिब अली I think कि नहीं खेले तो इन लोगों के अगर खेलते हुए तो ज़्यादा ध्यान नहीं देना, और सलाम साबिर तो खेल चुके हैं। अब हम चलते हैं अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस हम वहीं पे करेंगे। देखिए ये वाली जो मैच है ये आपको जीएल आप ज़्यादा खेलेगा तो सबसे बेटर रहेगा क्योंकि एसएल के लिए थोड़ा रिस्की है। आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए दोनों विकेट कीपर लगभग ठीक ठाक है, बट के पटेल का क्या एडवांटेज है कि एक थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम से आ रहा है। ये आपको अगर विकेट कीपिंग कर रहे हैं, पहले गेंदबाजी आते हैं तो इनकी जो है इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी, क्योंकि ये आपको स्टंपिंग कैचिंग से ही आपको तीस से चालीस पॉइंट भी दे सकते हैं। क्योंकि लास्ट मैच में जब जब खेले थे तो I think कि सिर्फ कैचिंग और स्टंपिंग से ही इन्होंने फिफ्टी प्लस रन दे, जो है इस जो है पॉइंट्स दे, दे गए थे, क्योंकि ये जो है विकेट कीपिंग बहुत अच्छे करते हैं। वहीं मुबस्सर अली इस मैच में आप दोनों विकेट कीपर को भी ले सकते हैं, बट अभी मैं फ़िलहाल के लिए एक को लेके गया हूँ। यहाँ से देखिए जो मैं मोहम्मद रियाज और उस्मान मुश्ताक को ले आया हूँ, क्योंकि ये दोनों जो है बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों कर लेते हैं। उस्मान मुश्ताक थोड़ा सा कम करते हैं, बट अगर पहले बल्लेबाजी आती है तो आप एस नज़ीर को बिल्कुल ले सकते हैं। बट मैं अभी जो है यू मुश्ताक को ले लिया हूँ, क्योंकि ये भी तो ओपन आ रहे हैं और आपको एक से दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं। अब देखिए मैं थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पे आप पहले गेंदबाजी आती है तो हारून सालिक को बिल्कुल अपने टीम में रख लेंगे। बाकी मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे अभी के लिए सी सुरेश भाई पटेल को ले रहा हूँ।
जो भी होगा टॉस के बाद होगा, जो भी फाइनल टीम होगी वो टॉस के बाद होगी। अभी मैं अभी ऐसे ही बना रहा हूँ, बाकी आप देख लेंगे यहाँ पे। तो जेड अब्दीन आपके लिए इस मैच में कुछ ओवर दे सकते हैं, एक आधे विकेट लेके जाते हैं, आपके लिए एक अच्छी पिक रहने वाले है। तो यहाँ से अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, सी सुरेश भाई पटेल को ले रहा हूँ। देखिए इस मैच में जे इकबाल को शामिल किया गया है स्क्वाड में, अच्छे प्लेयर है, तीन से छः नंबर पर बल्लेबाजी कर लेते हैं और दो हाफ सेंचुरी भी इनके नाम है। तो आपके लिए जो है एक परसेंट से भी कम सिलेक्शन है, जीएल में बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं, खिलाड़ी शानदार है। बाकी यहाँ से देख लिए मैंने मनीष मरवानी को लिया हूँ, आई पटेल को लिया हूँ और यहाँ से टी उर रहमान को लिया हूँ। यहाँ से जो है मैंने के सुभानी को भी ले लिया हूँ। अब देखिए आपके पास यहाँ पे कुछ और एक प्लेयर जो खेलते हैं तो आपके टीम में जीएल एसएल दोनों में अच्छे काम कर सकते हैं। वन डाउन बल्लेबाजी किए हैं रिसेंट टाइम में क्लब टी ट्वेंटी में, प्लस ये आपको कुछ ओवर की गेंदबाजी भी दे सकते हैं, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। मात्र zero point nine percent selection है, इन लोगों का आपको ध्यान रखना है। अभी के लिए जो प्लेयर खेल रहे हैं मैं उन पर अभी बात कर रहा हूँ, के सुबानी को ले रहा हूँ। आप के सुबानी के जगह अगर लेना चाहते हैं किसी को तो यहाँ पे हाई सिलेक्टर जो जा रहा है इसरार अहमद को आप बिल्कुल ले सकते हैं, बट मैं यहाँ पे के सुबानी को ले रहा हूँ। यहाँ पे जो है आप देखिए मैं जी मायावंशी तो हमारे टीम में रहने वाले हैं, नवाज़ शरीफ हमारे टीम में रहने वाले हैं। अब देखिए अगर पहले गेंदबाजी अगर आर ए एस के आती है तो मैं एन शरीफ या फिर I think कि के सुभानी में से किसी को ड्रॉप भी कर सकता हूँ। हो सकता है कि मैं एन शरीफ को भी ड्रॉप करके मैं डायरेक्टली गो, गोपी वराइच को ले सकता हूँ, और या फिर मोहम्मद रिजवान खेलते हैं तो हमारे टीम में तो बिल्कुल रहेंगे, नुमान अली खेलते हैं तो हमारे टीम में बिल्कुल रहेंगे। तो कुछ इस प्रकार से अभी जो है टीम मैंने बनाई है। इस मैच में जो है आप देखेंगे, अब सबसे पहले एक जो है यहाँ पे मैं सुरेश भाई पटेल को ले रहा हूँ। देखिए यहाँ पे जो है सीबीसी के जो बेस्ट ऑप्शन है मनीष मनवानी, सॉरी आई पटेल सबसे बेस्ट है, मनीष मनवानी उसके बाद आ जाएंगे, उसके बाद आ जाएंगे गौरव मायावंशी। उसके बाद इधर से अगर बात कर ले तो इधर से आपको उस्मान मुश्ताक एक सीबीसी के अच्छे ऑप्शन दिख जाएंगे। बाकी आप इनके जो है और कुछ बॉलर अगर टीम में ले रहे हैं तो आप उनको भी सीबीसी कर लेंगे, क्योंकि सामने की टीम थोड़ी सी वीक है। बाकी देखिए ये तो हो गई लगभग एसएल टाइप की टीम। बाकी आप जीएल में क्या कर सकते हैं, जीएल में आप कर सकते हैं कि आप ये जो है यहाँ पे उस मोहम्मद रियाज को भी छोड़ सकते हैं, आप एस नज़ीर को ले सकते हैं। अगर पहले गेंदबाजी आती है तो आप ऐसे कॉम्बिनेशन के साथ बिल्कुल जा सकते हैं। आप क्या करेंगे, पहले अगर गेंदबाजी आ जाती है तो आप एन शरीफ को भी छोड़ सकते हैं। आप यहाँ पे कुछ देखिए इनमें क्या हो गया कि आप देखेंगे तो आपके जो है यहाँ पे तीन और एक चार और एक पार्ट टाइम बॉलर पाँचवा, ये जो है पाँच बॉलर आपके पाँच नौ ओवर यहाँ पे आपके कवर हो चुके हैं। आप देखेंगे कि ये जो चार चार दूनी आठ ओवर तो ये चारों कर लेंगे और मनीष मनवानी एक ओवर कर रहे हैं। अगर आपको पूरे दस ओवर चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे और एक, एक थोड़ी सी रिस्क ले सके आप यहाँ पे जो है और भी अगर जेड अब्दीन अगर खेलते तो आप इनको ले सकते हैं। बाकी और भी कुछ ऐसे प्लेयर है आप बिल्कुल उनको भी ले सकते हैं, जैसे कि रिजवान खेलते हैं तो फिर आपकी जो है टीम में होने चाहिए, तो आप इन लोगों को ट्राई कर लेंगे। बाकी अभी के लिए जो थोड़े से जो मुझे लग रहा है कि ओपनर है, इस केस में आप क्या करेंगे, आपके जो टीम के कैप्टन होने चाहिए ईशान पटेल होने चाहिए। आप इस टीम में आप ईशान पटेल को कैप्टन कर दिया क्योंकि ये ओपन आ रहे हैं प्लस दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं। तो ये सारे ये आप इनसे उम्मीद रखेंगे कि जितने भी रन बना रहे हैं ये बीस तीस रन बना ले और बाकी इनके साथ जो आ रहा है सी एस पटेल आ जाए। के पटेल को मैं इसलिए ले रहा हूँ कि ये स्टंपिंग और कैचिंग से दे दे और थोड़ी सी बल्लेबाजी भी वैसे कर लेते हैं। तो आप और वी सी आप जी मायावंशी यहाँ पे गोपी वराइच और वगैरह वगैरह कर सकते हैं। और जीएल में आप चाहे तो जी मनवानी को आप रिस्क लेकर ड्रॉप भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने जब ग्रैंड लीग विन की थी अभी रिसेंट टाइम में, तो मैंने मनीष मनवानी को जो है ड्रॉप किया था। क्यों किया था? क्योंकि सामने की टीम मुझे लग रही थी कि वीक है और इस केस में मैंने इनको छोड़ दिया था क्योंकि इनकी बल्लेबाजी नंबर चार पे आती है और गेंदबाजी करते हैं सिर्फ पहला ओवर। तो पहले ओवर में जो रहते हैं वो थोड़े से स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज रहते हैं, तो थोड़ी सी पहले ओवर में विकेट गिरने का चांस कम रहता है, इसलिए मैंने मनीष मनवानी को छोड़ दिया था। और मैंने ये एक्सेप्ट किया था कि रन रन बनाए थे, रन बनाएंगे साठ से सत्तर और जो ओपनिंग बल्लेबाज है ये दोनों ही चेस कर ले। तो इस केस में आप मनीष मनवानी को छोड़ के आप जीएल में आप क्या करेंगे, यहाँ पे इनके जो कोई मेन बॉलर अगर खेलते हैं, नुमान अली खेलते हैं या फिर मोहम्मद रिजवान खेलते हैं, इवन कि यहाँ पे आप जैद आबदीन को भी डायरेक्टली ले सकते हैं। आप इस तरह का कॉम्बिनेशन सेट कर सकते हैं। बाकी आप यहाँ पे और एक काम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप चाहे तो मुबस्सर अली को भी जीएल में ट्राई कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार से कॉम्बिनेशन बनाना है आपको। उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको अच्छी तरीके से समझा पाया हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.